नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, स्वागत है आपका Magnet Brains पे, India best online learning platform, जहां आपको मिलता है किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक का सारा education absolutely free of cost. Students, class 11 के अप्लाइड मैथ्स का थर्टीन चैप्टर अपन कवर कर रहे हैं और आज हम पढ़ेंगे एक छोटा सा, मतलब दो छोटे से लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जिनका नाम है percentile rank and quartile rank. और इन्हीं दोनों टॉपिक्स पे बेस्ड हमारे exercise 13.4, जिसको भी आज हम खत्म करने की पूरी कोशिश करेंगे। चलिए, ज़्यादा समय आपका वेस्ट करेंगे नहीं, तो आप फटाफट पढ़ाई शुरू कर दीजिए, ठीक है। कोई भी क्लास छोड़ के नहीं जाएगा, ऐसी मेरी आशा है। <clears throat> सबसे पहला question, percentile rank. Nowadays, in most of the competitive exams like JEE, NEET, CAT, SAT, GRE and MAT and NAT, etc., the results are reported in terms of percentile ranks rather than in terms of percentage or standard scores. ये जो वर्ड है percentile rank आजकल बहुत बार सुनने को मिलता है जब भी हम किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के रिजल्ट की बात करते हैं तो, ठीक है, चाहे वो नीट हो, जेई हो, कैट हो, सैट हो या फिर जीआरई एग्जाम हो, सब में, ठीक है। अब ये है क्या वो आज हम समझेंगे बेसिकली। तो बहुत बार हमें पता होता है कि ये चीज़ एग्जिस्ट करती है, पर उसका मीनिंग क्या है, ठीक है, वो आपको आज समझ में आएगा। The percentile rank indicates, what does it indicates? It indicates the percentage of examinees in the reference group who performed at or below a specific examinee's score. <clears throat> उदाहरण के तौर पे अगर मेरी percentile Rank है 98% एग्जाम्पल, ठीक है, इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि जितने लोगों ने एग्जाम दिया था उसमें से 98% लोग का स्कोर मुझसे कम है या मेरे बराबर है, मुझसे ज्यादा खाली 2% लोगों का स्कोर है। Is this clear? तो इस तरीके से आप परसेंटाइल स्कोर को क्या करते हैं, इवैल्यूएट करते हैं, अंडरस्टैंडिंग डेवलप करते हैं। तो मान लीजिए अगर किसी एग्जाम में आपका परसेंटाइल स्कोर आता है फॉर एग्जांपल 99.9, मतलब जमाने के जितने लोग जिन्होंने एग्जाम दिया था वो सब आपसे पीछे और आप जो टॉप परसेंटेज लोग हैं उनमें से एक हैं। <clears throat> यहां पर डेफिनेशन देख लो, the percentile rank of a specific score is denoted by P R, ठीक है, and is defined as the percentage of scores in its frequency distribution that are less than or equal to it, ठीक है। तो पी आर से इसे डिनोट किया जाता है और ये क्या बताता है कि कितने percentage of the scores in its frequency distribution are less than और इक्वल टू, ठीक है। क्लियर है? बेसिक समझदारी, अंडरस्टैंडिंग क्या डेवलप हो रही है परसेंटाइल से। तो अगर कोई कहता है भैया मेरे 97 परसेंटाइल हैं, ठीक है, परसेंटाइल, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब बहुत सिंपल है कि जितने लोगों ने वो परीक्षा दी थी, जितने लोगों ने वो एग्जाम दिया था, उसमें से 90 परसेंट, नाइन्टी सेवन परसेंट लोगों का स्कोर मुझसे कम है या मेरे बराबर है, हद से हद, मुझसे ज़्यादा नहीं है, ठीक है। तीन परसेंट जो बचे उनका स्कोर मुझसे ज़्यादा है, ठीक है। इसी का यूज करके आप रैंकिंग के तौर पे इसको यूज करते हैं और उसके हिसाब से फिर एडमिशंस वगैरह होते हैं as far as these exams are concerned. Okay, good to go. चलिए अब यहाँ देखिए, फॉर एग्जाम्पल सपोज, अब यहाँ पे एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। For example suppose ten students appeared in a competitive exam and scored this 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 and so on, ठीक है, ये उनके स्कोर्स हैं। The student who scored 70 marks is at the eighth position, <clears throat> अगर उनको सीक्वेंशियल ऑर्डर में अरेंज किया जाए तो, ठीक है। आठ स्टूडेंट्स ने सत्तर या उससे कम स्कोर लाया है। So the percentage of score which are less than और equal to 70 is eight upon ten into hundred, percentage में कन्वर्ट किया, जवाब आया आपका 80। Thus we say that the percentile rank that is PR of 70 marks is 80. Good to go, which means 80% of total students who appeared in the exam, ध्यान देना, had scored 70 marks or less than 70 marks in the <clears throat> examination. Okay, clear है? Good to go है जी। चलिए अब percentile rank for ungrouped data, ठीक है, तो यहाँ पे हमारे कुछ फॉर्मूलाज हैं जो कि इजीली हमें इस पूरी चीज को करने में हेल्प करते हैं कि let x1, x2, xn, so on, xn be n observations. First arrange these observations in the ascending order. Most important task, क्या करना है आपको? असेंडिंग ऑर्डर में अपने डेटा को अरेंज करना है। To find the percentile rank of the observation, xi, we use the formula PR equals to lower limit plus 0.5 into E upon N into 100. अब यहाँ पे देखो नीचे वो चीजों को एक्सप्लेन भी किया। What is L? Lower limit is the number of observations less than xi. What is E? Number of observations equal to xi, and N is the number of observations total. <clears throat> कितनों का कम है, कितनों का बराबर है, डिवाइड बाय n into 100। ठीक है, ये क्लियर है जी सर। चलिए यहाँ पे अब देखिए पहला एग्जाम्पल हमारे समक्ष आ चुका है। आपको बतानी है 25 मार्क्स की percentile rank. Now what is the first thing that we do? Ascending order में अरेंज, तो आप यहाँ पे लिखोगे एओ, यानी असेंडिंग ऑर्डर है आपका क्या, तो आप अरेंज करोगे, यहाँ पे देखोगे सबसे पहले आई थिंक 22 आएगा, यस वो भी दो बार है, तो आपने लिखा 22, फिर आपने लिखा एक और बार 22, फिर आप नेक्स्ट आ गए 23 पे, फिर इफ आई कैन सी 24 कितनी बार है, एक दो तीन बार है, 23 तो एक ही बार था है ना, हाँ जी, और 22 दो बार था, वो भी कर दिया।
24 है तीन बार, तो एक दो और ये आ गया तीसरी बार। <clears throat> इसके बाद आप क्या करोगे, इसके बाद आप 25 को लिखोगे, ठीक है। फिर आपके पास 25 के बाद 27 है, कितनी बार, 27 है प्रोबेबली दो बार है ना, एक दो, फिर एक बार 28, एक बार 30। चलिए 27 आ गया दो बार, फिर एक बार 28 आएगा, फिर एक बार आएगा 30 और लास्ट वाला एक आ जाएगा 33। चलिए गुड टू गो है जी। हाँ जी, आपको बतानी है percentile rank of 25 marks. Now formula के हिसाब से अगर मैं थोड़ा सा पीछे जाऊं तो मुझे किसकी की जरूरत है, एक एल की, that is number of observations less than X I. तो हमारा एक्स आई क्या है, एक्स आई है यहां पे अगर हम देखेंगे that is 25। L is the number of observations which are less than 25। तो 1 2 3 4 5 6 observations are less than 25, ठीक है। E यानी how many observations are equal to 25, तो उसका तो 1 आ गया। N यानी टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, जो कि यहां पे अगर मैं देखूं तो वो हो जाएगा कितना, वो हो जाएगा 12। नाउ अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला, तो आप बोलोगे यहां पे using P R is equal to L plus L plus 0.5 into आपका E whole divide by whole divide by यहां पे हम करेंगे कितना, N into 100, ये फॉर्मूला यूज करना है, ठीक है ना, we get. चलिए अब आप यहाँ पे वैल्यूज रखिए और आंसर निकालिए, तो आप बोलेंगे P R is equals to यानी percentile rank is equals to L six plus, क्योंकि एल की वैल्यू अपन ने लिखी सिक्स भैया, जीरो पॉइंट फाइव इंटू ई की जगह पे आ जाएगा one whole divide by twelve and into hundred. अब ये थोड़ी सी कैलकुलेशन आपको करनी पड़ेगी, तो ये देखो कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा सिक्स प्लस जीरो पॉइंट फाइव यानी six point five upon twelve into hundred आपको करना पड़ेगा। यह आएगा सिक्स फिफ्टी अपॉन ट्वेल्व। अगर आप ट्वेल्व से डिवाइड करोगे, देखो ट्वेल्व फाइव ज़ा हो जाएगा सिक्सटी, है ना, तो आपने लिखा ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, फिर कितना बचा सर, बचेगा पाँच, डेसिमल लगाएं नहीं सिक्सटी कितना पचास बचेगा, ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट, फिर बचा दो, आपने लगाया डेसिमल बीस, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, आठ बचा, ट्वेल्व सेवन ज़ा, तो फिफ्टी फोर पॉइंट वन सेवन पे आप अपना ये वाला आंसर क्लोज कर सकते हो, उसके आगे जाने की जरूरत नहीं। कभी भी अगर आपका इलेवन ट्वेल्थ में अप्लाइड मैथ्स का पेपर होगा, डेसिमल में दो प्लेस के आगे जाने की जरूरत नहीं है, दो प्लेस तक अगर आपने सही किया तो आपको नंबर मिल जाएंगे। क्लियर है, गुड टू गो है? हाँ जी सर, चलिए बहुत बढ़िया। स्क्रीन अगर क्लियर करनी है तो वो तो ऑब्वियस सी बात है करनी पड़ेगी, क्योंकि जगह इतनी सही है। आप एक बार स्क्रीनशॉट लेके देख लो, फिर अपन आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सेकंड एग्जाम्पल है अपना यहाँ पे कि टेस्ट स्कोर्स आपको दिए और आपको 88 की percentile Rank बतानी है।
पहले तो इवैल्यूएट करो क्या सीक्वेंस सही है, नहीं सर सीक्वेंस का हमें यहाँ पे थोड़ा सा अरेंज करना पड़ेगा। तो हम शुरू करेंगे सबसे छोटे नंबर से विच इज 13, देन हम लिखेंगे नेक्स्ट बड़ा नंबर 22 if I am not wrong, है ना। देन उसके बाद 22 के बाद आ जाएगा 42, देन 44, देन 45। तो 42, 44, देन 45, उसके बाद नेक्स्ट आ जाएगा कितना सर, 45 के बाद 52, ठीक है बिल्कुल ठीक। फिर आ जाएगा 76, तो 52, 76, फिर आएगा 88, दो बार है, एक बार 80 है ना, तो 88 आपने लिखा दो बार, और लास्ट में आ जाएगा कितना, लास्ट में आ जाएगा 105। चलिए कितने हो गए नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कुल मिला के, देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तो यहां से आपका L की वैल्यू आएगी। तो पहले आप लिखो फॉर्मूला कौन सा यूज करोगे, तो आप कहोगे using P R is equal to L plus 0.5 into E, ठीक है, whole divide by N into 100। ये तो थोड़ा सा इजी होगा बिकॉज, ठीक है, बिकॉज आपका जो एन है वो है 10, तो ये हमें पहले से ही पता है। चलिए अब यहाँ पे आप लिखोगे कि हेयर एल कितना आएगा, तो सर एल हम काउंट करेंगे 1 2 3 4 5 6 7, 7। ई की वैल्यू आएगी 2, है ना, क्योंकि 2 है 88 और एन की वैल्यू है 10। चलिए ये सारी वैल्यू से तो आप आंसर निकाल दो फटाफट। तो आप बोलोगे P R is equals to L यानी 7 plus 0.5 into two whole divide by ten into eleven. अब काफी चीजें यहाँ पे हो जाएंगी कैंसिल, जैसे कि सबसे पहले होगा 0 से 0 कैंसिल, उसके बाद आप यहाँ पे करोगे इसको फर्दर सॉल्व तो आपको मिलेगा P R is equals to how much, तो सर पी आर मिल जाएगा 7 plus 0.5 into two is 1 and whole multiplied by 10, तो ये हो जाएगा 7 और 1 8 इंटू 10 यानी 80 परसेंटाइल हो जाएगा आपका यहाँ पे स्कोर। कितना है भैया 80, तो पी आर आया आपका 80। परसेंटेज का साइन नहीं लगाते क्योंकि ये परसेंटाइल है, तो आप सीधे लिख दोगे 80 कि पी आर इक्वल्स टू 80, तो इंसान समझ जाएगा percentile rank is 80। क्लियर है, ये गुड टू गो है जी सर, वेरी गुड। चलिए यहाँ पे अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो एक बार देख लो, गुड ऑप्शन, आपका सवाल यहाँ पे इजीली समाप्त, स्क्रीन क्लियर। फिर थर्ड वाला के पहले अपन को यहाँ पे देखना है percentile rank for group data. तो पिछले वाले में अपन कौन सा देख रहे थे, अनग्रुप डेटा, यहाँ पे डेटा हो जाएगा ग्रुप वाला, ठीक है। तो इसमें देखो पहली बात तो आपको चाहिए होगा एक्सआई, तो अगर डिस्क्रीट सीरीज होगी तो एक्सआई दिया होगा, और अगर वो वाला होगा अपना ये वाला कंटिन्यूस डेटा होगा तो फिर आप क्लास मार्क्स से एक्सआई निकाल लोगे, ठीक है। Percentile rank of the observation XI, we use the formula P R equals to C जहां पे सी का मतलब क्या होता है, cumulative frequency plus 0.5 into F यानी frequency of the score and N is sum of the all frequencies. ठीक है, क्लियर है? थोड़ा बेसिक्स आपको समझ में आ गया। अब एक आध दो क्वेश्चन अगर अपन सॉल्व करें यहाँ पे। अच्छा, ये डिसकंटिन्यूस का भैया, कंटिन्यूस वाले का नहीं है, ठीक है। तो कंटिन्यूस वाले का कुछ अलग फॉर्मूला का जो हम आगे एक्सप्लोर करेंगे। चलिए थर्ड एग्जांपल यहाँ पे हमारे सामने शुरू हो रहा है, लेट्स ट्राई दिस आउट। तो इसके लिए हमें क्या बोला उन्होंने, बोला एक सी एफ चाहिए आपको, तो सबसे पहले सी एफ निकाल लो, ठीक है। तो वन, फिर यहाँ पे प्लस टू होके थ्री, प्लस वन होके फोर, प्लस वन होके फाइव, प्लस टू होके सेवन, प्लस टू होके नाइन, प्लस फाइव होके फोर्टीन, प्लस जीरो होके कितना हो जाएगा सर, ये भी रहेगा फोर्टीन, फिर प्लस वन कर दोगे तो हो जाएगा फिफ्टीन, एंड देन यहाँ पे भी आ जाएगा कुल मिला के फिफ्टीन। चलिए दस स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, पंद्रह स्टूडेंट और आउट ऑफ टेन जो उनके मार्क्स आए हैं, आपको बतानी है percentile rank of test marks six, ठीक है। फॉर्मूला कौन सा यूज होगा, तो डिसकंटिन्यूस सीरीज का होगा, जिसे हम डिस्क्रीट सीरीज भी बोलते हैं। तो आप बोलोगे using P R is equal to L plus कितना बोला उन्होंने, zero point five into F whole divide by N into hundred, ठीक है। ये फॉर्मूला हम यूज करेंगे, लेकिन इसमें कौन कौन सी वैल्यू कहाँ पे जाएगी वो अब आप यहाँ पे लिख के बताएंगे। जैसे एल क्या होगा, L is the cumulative frequency, देखो यहाँ पे लिखा भी एल क्या है, C sorry cumulative frequency of the preceding of the preceding वाला, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे एल की जगह पे सी लिख दो। सबसे पहली बात तो ये काम कर दो आप, ताकि कुछ गलत ना हो जाए। चलिए सी हो गया। अब यहाँ पे देखो आपके पास हेयर सी वुड बी कितना, तो आपने कहा जो आपको निकालना है, तो एक्स आई है आपका सिक्स, ठीक है, इसका आपको निकालना है, तो इसके पहले वाले का क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी तो वो हो जाएगा सेवन। चलिए इसका खुद का फ्रीक्वेंसी, तो भैया फ्रीक्वेंसी है सिक्स का कितना, तो सिक्स का फ्रीक्वेंसी है यहाँ पे अगर आप देखोगे तो टू, ठीक है, and total of observations is fifteen. चलिए तो आप यहाँ पे निकालेंगे कि therefore P R is equals to C यानी seven plus zero point five into two upon fifteen into hundred. ये कैलकुलेशन हमें करना पड़ेगा। बेसिक सिंपल कैलकुलेशन, ऐसे कोई खास दिक्कत वाली बात है नहीं, इजीली इसका काम हम यहाँ पे कर देंगे, ठीक है। चलो सॉल्व करोगे तो अगर आप ऊपर देखोगे पी आर आपको कितना मिलेगा, तो सर पी आर मिलेगा seven plus zero point five into two is one whole divide by fifteen into हो जाएगा हंड्रेड। तो आप यहाँ पे सॉल्व करोगे तो eight upon fifteen into hundred इतना कोई मुश्किल कैलकुलेशन है नहीं, चाहे तो आप पहले फाइव से कैंसिल कर सकते हैं किसको, हंड्रेड और फिफ्टीन को, ऐसी कोई खास दिक्कत है नहीं, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे कैलकुलेट करोगे तो आपको कितना मिलेगा, तो सर ये मिलेगा fifty three point three three. कितना मिलेगा भैया, fifty three point three three आपका हो जाएगा परसेंटाइल स्कोर। कहीं कोई दिक्कत तो नहीं, जरा से भी नहीं सर, आपको पीआर मिला fifty three point three three, good to go. हाँ जी sir, percentile rank of mark six, या वो विद्यार्थी जिसके मार्क्स सिक्स आए हैं वो है fifty three point three three. Clear है? चलिए स्क्रीन यहाँ पे क्लियर लिंक करने से पहले आप अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो एक बार देख सकते हैं, ठीक है। Then we move to our screenshot. Easy question था, question number three, example three basically. और अगर आप ग्रुप डेटा आ जाते तो देखो फॉर्मूला कैसे चेंज हो गया, ठीक है। तो सी मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको एक होता है that number of observations is n, ठीक है, टोटल ऑब्जर्वेशन तो एन हो जाती है। Class in which the score percentile rank is required lies in is called percentile class, ठीक है। The formula for percentile rank is given by C plus X upon H into frequency bracket close hundred upon N, ठीक है, गुड टू गो है। हाँ जी सर। चलिए इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पे देखो आपका सी हो जाता है cumulative frequency preceding the percentile class, F हो जाता है फ्रीक्वेंसी, एक्स हो जाता है score whose percentile rank is required, lower limit of percentile class, H is the level of class interval and N is the sum of all observations. Formula यहाँ पे आपके सामने है, आराम से इसको सॉल्व करेंगे, बड़ी इजीली हो जाएगा, कुछ खास दिक्कत नहीं आनी चाहिए ऐसा मुझे लग रहा है। चलिए एक आध एग्जाम्पल अपन देख लें। एग्जाम्पल नंबर फोर है, देखिए हमारे पास यहाँ पे आपको चाहिए सिक्सटी सिक्स का परसेंटाइल स्कोर, ठीक है, Percentile rank of score sixty six आपको बोला गया है। चलिए मुश्किल होगी क्या? नहीं सर, बिल्कुल नहीं, बड़ी आसानी से हो जाएगा। चलिए क्या क्या था हमारा फॉर्मूला? सर फॉर्मूला था हमारा, सबसे पहले हमको चाहिए क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, तभी हम सी निकाल पाएंगे, है ना। तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकाल लेते हैं पहले। तो आपने कहा सी एफ, तो ये हो जाएगा भैया फोर, फोर प्लस फाइव हो जाएगा नाइन, नाइन प्लस टेन हो जाएगा नाइनटीन, फिर नाइनटीन प्लस सेवन हो जाएगा, अगर आप देखोगे तो नौ और सात कितना हो जाएगा। अच्छा पहली बात तो ये बताओ, क्या हम इस टेबल को चेंज करें, क्योंकि अभी कंटिन्यूस नहीं है, तो एक वो काम तो कर ही दें, साथ में अपन सीएफ तो निकाल ही रहे हैं, पर ये वाला काम भी कर लेते हैं ना। तो जब आप सीएफ निकालोगे 19 प्लस सेवन कितना हो जाएगा सर, 19 प्लस सेवन हो जाएगा, अगर हम देखेंगे तो 26, ये हो जाएगा thirty two, thirty five, thirty five plus eight would be forty three, फिर forty three plus five would be forty eight, forty eight plus seven would be how much, सात और आठ हो जाएगा, यहाँ पे आप देखोगे तो पंद्रह, फिफ्टी फाइव एंड प्लस फोर हो जाएगा फिफ्टी नाइन या सिक्सटी होना चाहिए, क्या होना चाहिए, कितना दिया है सर, दिया तो नहीं है, तो प्रोबेबली फिफ्टी नाइन ही हमारा लास्ट है। हाँ जी सर, एन की वैल्यू है फिफ्टी नाइन, बड़ा ही विचित्र वैल्यू है। अच्छा एक चीज जो यहाँ पे करेंगे आप, तो आप लिखोगे therefore n is equals to 59। क्योंकि ये कंटिन्यूस नहीं है तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो भी गैप है उसको डिवाइड बाय टू करोगे, मतलब वन को तो वन तो 0.5 आएगा और आधा आप दे दो, हटाओगे लोअर लिमिट से और अपर लिमिट में ऐड कर दोगे, तो ये हो जाएगा 47.5 से लेकर 52.5 तक। ये हो जाएगा, आधा माइनस करोगे तो 52.5 से लेकर 57.5 तक, ठीक है। इधर 57.5 से लेकर 62.5 तक। लोअर लिमिट से माइनस करो 0.5, अपर लिमिट में ऐड कर दो 0.5, इस तरीके से आप कंटिन्यूस वाले उसमें आ जाओगे, ठीक है। 68 का हो जाएगा 67.5 and this would be 72.5, ठीक है। Here also 72.5 and this would be 77.5। इधर पे भी 77.5 and 82.5। Up next would be 82.5 and 87.5, ठीक है। नेक्स्ट 88 का हो जाएगा 87.5 एंड नीचे आ जाएगा 92.5 एंड लास्ट यहाँ पे हो जाएगा 92.5 एंड 97.5, ठीक है। चलिए, तो आपने इसको कन्वर्ट तो कर दिया। अब यहाँ पे आप देखोगे आपको चाहिए क्या, 66। 66 लाए कहाँ करेगा, तो जैसा कि मैं देख पा रहा हूं ये 62 और 67.5 के बीच में ये हमारा हो गया Percentile Rank का क्लास। गुड टू गो जी सर। चलिए, इससे अगर हम देखें यहाँ पे तो हमें क्या-क्या मिलेगा, तो सर हमें मिलेगा कि सी की वैल्यू जो है वो हो जाएगी इसके प्रीवियस वाली 19, तो आपका सी हो गया 19। फ्रीक्वेंसी इसकी खुद की है 7, तो आपका एफ हो जाएगा 7, ठीक है। आपका जो हाइट है वो कितना होगा, एच की वैल्यू, तो सर एच की वैल्यू होगी 5, दोनों के बीच का गैप हो जाएगा 5 का, तो एच आपने लिखा 5, ठीक है। और क्या चाहिए हमें, एक बार देखो फॉर्मूला अगर हम वापस जाके विजिट करें, एच चाहिए, एन आपके पास है 59 और आपको एक्स चाहिए, scores whose percentile rank is required, lower limit of the percentile class. अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट यही है कि आप किसको रखोगे यहाँ पे, score whose percentile rank is required, ठीक है। और अपने यहाँ पे फ्रीक्वेंसी वगैरह आ गया। अच्छा देखो, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे हम बताएँगे कि अब x क्या होगा। स्कोर आपको किसका बोला है, 66 का, आपके पास नंबर क्या है 62.5, तो आप x कैसे निकालोगे, x would be 66 minus 62.5।
ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा सर, यहाँ पे अगर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये आ जाएगा 3.5। चलिए अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे आप फॉर्मूला यूज करेंगे कि percentile Rank, तो आप यहाँ पे लिखोगे using percentile rank is equals to कितना, देखो पहली बार कर रहे हैं तो फॉर्मूला याद नहीं होगा, सबको पता ही है, C plus X upon H into F, C plus X upon H into F, तो आपने लिखा ब्रैकेट के अंदर C plus X upon H into F, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा 100 अपॉन एन। वैसे ये अपॉन एन इसके नीचे आना चाहिए, पर क्योंकि वहां पे बहुत ज्यादा कंजेस्टेड हो जाएगा इसलिए वहां पे लिख दिया अपॉन एन, ठीक है। तो यहाँ पे ये फॉर्मूला यूज करके we get कितना मिलेगा हमें, फटाफट वैल्यूज रखो और आपका आंसर आ जाएगा इजीली। तो सर percentile Rank यहां से हमें मिलेगी सी, यानी कितना हो गया सर, तो सर सी हो गया, यहाँ पे अगर हम देखें तो हमने लिखा है 19, चलिए ब्रैकेट के अंदर 19 प्लस 3.5, क्योंकि यही आया माइनस करने पे, एच की जगह पे 5, फ्रीक्वेंसी है आपकी 7, और ये हो जाएगा 100 डिवाइड बाय टोटल is 59। चलिए ठीक है, जो जो वैल्यू जहां जहां रखनी थी हमने रख दी। अब हम इसको फर्दर सॉल्व करेंगे, तो फर्दर सॉल्व करने पे देखो 3.5 डिवाइड बाय 5 करना है, तो वो रफ, रफली कितना हो जाएगा सर, पैंतीस, जीरो पॉइंट सेवन, ठीक है, 0.7 इंटू सेवन करोगे तो आपको मिलेगा 4.9, तो यहाँ पे आपको मिलेगा 19 प्लस 4.9, ठीक है, इंटू हंड्रेड अपॉन फिफ्टी नाइन। ये भी दोनों को कुछ नहीं हो पाएगा, कुछ सॉल्व हो ही नहीं सकता। 19 और 4 कितना हो जाएगा सर, 19 और 4 हो जाएगा 23.9, ठीक है। तो यहाँ पे आपने लिखा 23.9 डिवाइड बाय 59 इंटू 100 करने पे हमें मिल जाएगा हमारा पी आर, percentile Rank, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो प्रोबेबली आपका आंसर पता है कितना आएगा, हमारा आंसर आएगा 40 पॉइंट कितना सर, रफली आएगा 40.50, चालीस दशमलव पाँच, ये आएगा आपका आंसर। तो आपकी percentile Rank है 40.5। क्लियर है, गुड टू गो है जी सर, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं, जरा से भी नहीं सर। आप 2390 लिख दोगे उसको डिवाइड बाय फिर 40 करो, 59 करोगे तो आंसर आपका यही आएगा। चलिए good to go. Percentile rank of 66 is 40.5। चलो स्क्रीन यहाँ पे क्लियर करने से पहले इन केस आपको स्क्रीनशॉट लेना तो एक बार देख लो, ठीक है। आपने लिया स्क्रीनशॉट, स्क्रीन हो जाएगी क्लियर, बढ़िया। इसके बाद एक और चीज है Quartile Rank, जिसको अपन को पढ़ना है, फिर अपनी Exercise शुरू हो जाएगी। तो Quartile Rank में बोल रहा है we have already studied about quartiles in the previous part of this chapter, हमने पढ़ा क्वार्टाइल्स के बारे में पढ़ा है। Quartiles divide the data into 4 equal parts.
Quartile ranking are a measure of how well a mutual a mutual fund has performed against all other funds in the category. एक एग्जांपल दे रहा है यहाँ पे कि quartile rankings are a measure of how well a mutual fund has performed against all other funds in this category. ठीक है, ये एक एग्जांपल देने की कोशिश कर रहा है। ठीक है, कहाँ कहाँ यहाँ पे यूज होता है। चलो, then the ranking, the, the ranking range for from top percentile to bottom percentile, ये आपको क्या करनी है, बतानी है। ठीक है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर हमें बोला जाए तो funds are sorted on the basis of returns and ranking assigned from 1 to 4. Funds in the top 25% A and B are assigned ranking 1, next 25% are assigned ranking 2, ऐसे करके आपको यहाँ पे दिया है। ठीक है, तो देखो अगर आपके रिटर्न्स पहले कितने, पहले क्वार्टाइल में है तो आप हो जाएँगे फर्स्ट, दूसरे क्वार्टाइल में तो सेकंड, तीसरे क्वार्टाइल में तो है तो थर्ड, और चौथे क्वार्टाइल में है तो फोर्थ वाले। ठीक है, एग्जांपल देने की कोशिश की। Quartile rankings are also used for yearly ranking of the science and social science journals, ये भी यूज किया जाता है। चलिए यहां से हमें क्या करना है, हमें क्वेश्चन बोला यहाँ पे, पहला क्वेश्चन कह रहा है कि find the percentile rank of score in the given data set. तो जो भी डेटा सेट हमें यहाँ पे दिया है उसमें आपको क्या करना है, उसमें आपको बतानी है आपकी percentile Rank. चलिए किसकी, 5 की। पहला टास्क क्या होता है, जब भी हमारा अनग्रुप डेटा होता है तो सर इसको हमें रीअरेंज करना पड़ेगा असेंडिंग ऑर्डर में। तो आप यहां पे लिखोगे ए ओ यानी ascending order is equal to, ठीक है, वहीं से हम शुरू करेंगे। देखो यहाँ पे 2, फिर दोनों 3 आ जाएँगे क्योंकि असेंडिंग ऑर्डर में करना है अपन को, तो 2, फिर दोनों 3 आ गए, फिर आ गया आपका 5, फिर आ गया 7, फिर आ गया 9 और फिर आ गया 11। क्लियर है ये? जी सर। चलिए अब हमने जो फॉर्मूला पढ़ा है उसको हम यहां पे लिख लेते हैं। तो using P R is equal to कितना होता है sir, P R equals to L plus zero point five into E upon N, और यहां पे हम निकालेंगे उसका इंटू हंड्रेड क्योंकि परसेंटेज से हमें डील करना है। ठीक है, चलिए तो यहां पे हम लिखेंगे बाय this और आगे लिखेंगे we get, क्या मिलेगा हमें भैया यहाँ पे, तो सर कैलकुलेशन करेंगे तो आंसर मिलेगा। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले पी आर यहाँ पे आप निकालोगे तो एल मतलब कितना हो जाएगा सर, एल मतलब हो जाएगा एक दो तीन, थ्री प्लस zero point five into, क्योंकि आपको 5 की चाहिए है ना, तो वो एक ही है तो आपने लिखा यहाँ पे 1। टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन आप गिन के पता लगाएँगे तो वो हो जाएगा 1 2 3 4 5 6 7 और यहाँ पे हो जाएगा इंटू हंड्रेड।
अब आप बेसिक कैलकुलेशन कर सकते हो, थ्री प्लस जीरो पॉइंट फाइव आपको करना रहेगा और whole divide by seven into hundred. जल्दबाजी नहीं करनी है हंड्रेड को कैंसिल करने की, पहले सवाल देखो, ये देखो three point five upon seven into hundred. अब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको सिंपल कैलकुलेशन करना है बस, थ्री पॉइंट फाइव इंटू हंड्रेड हो जाएगा थ्री फिफ्टी, जो कि सेवन से डिविजिबल है, सेवन फाइव होता है थर्टी फाइव, तो आपका percentile Rank आ गया फिफ्टी। स्कोर था फाइव, percentile Rank आई फिफ्टी। इजीली क्वेश्चन हो गया समाप्त। आपको स्क्रीनशॉट लेना तो एक बार देख लो, हम करेंगे स्क्रीन को clear and we move to our next question. चलिए सेकंड क्वेश्चन कह रहा है, यहाँ पे आपको स्कोर्स दिए हैं स्क्रीनिंग टेस्ट कर, आपको बतानी है Percentile Rank ऑफ किसका भैया, फिफ्टी फाइव की बतानी है आपको। चलिए पहला कार्य आपको क्या करना है सर, इसको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर लेते हैं। सबसे छोटा नंबर जो मुझे दिख रहा है वो है थर्टी फाइव, तो मैंने लिख दिया भैया यहाँ पे थर्टी फाइव। उसके बाद दिख रहा है मुझे थर्टी सेवन, तो मैंने वो भी लिख दिया। थर्टी फाइव थर्टी सेवन कैंसिल कर दिया यहाँ से। फिर मुझे दिख रहा है थर्टी नाइन, तो वो भी लिख लेते हैं। चलिए बहुत बढ़िया। इसके बाद फोर्टीज में आ जाते हैं, तो भैया फोर्टी सिक्स मुझे दो बार दिख रहा है और next I can see is forty eight. चलिए फोर्टी सिक्स दो बार दिख रहा था, हटा दिया, फोर्टी एट हट गया। Then fifty five is visible two times, चलिए वेरी गुड। एंड then दो हैं आपके पास which is sixty seven and eighty nine. चलिए असेंडिंग ऑर्डर में आ गए। अब हम यहाँ पे जो फॉर्मूला यूज करेंगे पहले वो बता दें तो, तो आप बोलोगे भैया यूजिंग कौन सा, using P R equals to L plus zero point five into E upon N into hundred. चलिए गुड टू गो जी सर। अब यहाँ पे देखिए एल की वैल्यू क्या होगी, तो यहाँ पे आप लिख दोगे कि हेयर वी हैव, या फिर लिख से लिख दोगे हेयर एल, यानी उस पर्टिकुलर नंबर से पहले वाले कितनी फ्रीक्वेंसी है, तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः लिख दिया आपने सिक्स। देन आपने लिखा ई की वैल्यू है, तो भैया फिफ्टी फाइव टू टाइम्स है तो दो, एन की वैल्यू है यहाँ पे आप देखोगे ten, if I am not wrong, है ना, कितने भैया टेन है, एक दो, ऊपर भी एक बार चेक कर लो कि आपका नंबर सही कि नहीं, तो दो चार छः आठ दस, बिल्कुल ठीक। चलिए तो आप यहाँ पे निकालोगे therefore P R is equal to percentile rank of fifty five is equals to six plus zero point five into two whole divide by ten and multiplied by hundred finally. चलिए सॉल्व करेंगे आप तो आपको मिलेगा पी आर इक्वल्स टू सेवन, क्योंकि देखो सिक्स हो जाएगा ये, जीरो पॉइंट फाइव इंटू टू करेंगे तो प्लस वन होगा, टेन अपॉन यहाँ पे हो जाएगा इंटू हंड्रेड। तो कुल मिला के अगर यहाँ पे आप बेसिक कैलकुलेशन करोगे आंसर आएगा seventy. So percentile rank of fifty five is seventy. Is this clear? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं, जरा से भी नहीं सर, बड़े आराम से हो गया। चलिए बहुत बढ़िया, स्क्रीन यहाँ पे हो जाएगी क्लियर। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना तो एक बार देख लो।
अब मैं स्क्रीन को क्लियर कर देता हूं। क्वेश्चन नंबर टू भी समाप्त एक्सरसाइज का। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, अब ट्वेंटी स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिया है। A and B are two students among those two students upon those twenty students and both have ranking ten. Find the percentage rank of A. दोनों की रैंकिंग टेन है, ठीक है। तो अब आपको क्या बताना है, बोथ हैव रैंकिंग टेन, ए और बी दोनों ने एग्जाम दिया था, तो कुल मिला के कितने लोगों ने दिया, ट्वेंटी ने दिया था, ठीक है। तो आपको बताना है among those twenty students and both have ranking ten, find the percentage rank of A. चलिए कैसे सॉल्व करेंगे इसको, तो सर देखिए सवाल के हिसाब से जो आपका सबसे पहले तो फॉर्मूला यूज होगा वो लिख लेते, तो using P R equal to L plus zero point five into E, ठीक है, और यहाँ पे होल डिवाइड बाय एन, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा इंटू हंड्रेड। चलिए अब यहाँ पे देखिए, क्योंकि दोनों की रैंकिंग टेन है, ठीक है, तो उसके बाद जितने लोग बचेंगे वो कितने होंगे, तो सर टोटल थे ट्वेंटी, उसके बाद बचेंगे प्रोबेबली अब नौ लोग, है ना। तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे कि एल की वैल्यू है नाइन, ठीक है, उसके बाद आप बोलोगे यहाँ पे ई की वैल्यू एज टू, क्योंकि दो लोग हैं ए एंड बी, एन की वैल्यू है यहाँ पे आप देखोगे ट्वेंटी, और बाकी चीजें आपको पता ही है। चलिए अब अगर अपन सॉल्व करेंगे इसको तो हमारा पी आर आएगा यहाँ पे, percentile Rank आएगा कितना, तो सर नाइन प्लस आपने यहाँ पे लिखा जीरो पॉइंट फाइव इंटू ई यानी टू होल डिवाइड बाय ट्वेंटी, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा इंटू हंड्रेड। चलिए इसको आप यहाँ पे ब्रैकेट में रख दीजिए इनकेस लोगों को कंफ्यूजन हो रहा है तो। तो देखो पी आर आपका हो जाएगा कितना, तो सर ये हो जाएगा nine plus one upon twenty, ठीक है, और यहाँ हो जाएगा into hundred. So this is how much. तो सर यहाँ से अगर हम देखेंगे पी आर की वैल्यू मिलेगी हमें टेन अपॉन ट्वेंटी इंटू हंड्रेड यानी हाफ, और सौ का आधा कितना हो जाएगा, सौ का आधा हो जाएगा पचास, तो आपकी पी आर आएगी यहाँ पे फिफ्टी के बराबर। तो percentile rank in this case is equals to fifty. Is this clear? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर, बड़े आराम से हो गया। चलिए बहुत बढ़िया। अगर आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेना है तो एक बार देख लीजिए, है ना, गुड टू गो जी सर। चलिए बहुत बढ़िया, स्क्रीन क्लियर। क्वेश्चन नंबर थ्री समाप्त। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है यहाँ पे आपका डेटा दिया है और आपको यहाँ पे बताना है percentile rank for these three courses. तो हमें सबके लिए क्या चाहिए होगा, सबसे पहले तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी चाहिए होगी। तो ये देखो सेवन प्लस फोर हो जाएगा इलेवन, प्लस थ्री हो जाएगा fourteen, fourteen plus five nineteen, nineteen plus two twenty one, twenty one plus six is twenty seven, twenty seven plus seven would be how much, thirty four.
thirty six and thirty six plus three would be thirty nine, last वाले पे आना चाहिए फोर्टी, तो यहाँ भी फोर्टी आ जाएगा। चलिए Percentile Rank आपको निकालनी है सबसे पहले थर्टी नाइन की, ठीक है। तो फॉर्मूला कौन सा यूज होगा वो तो आप एक ही बार में लिख दो ताकि किसी को भी कोई डाउट ना रहे। तो आप बोलोगे यहाँ पे using P R equals to कितना होगा sir, C plus how much, क्या होता है फॉर्मूला सर, सी प्लस जो हमारी फ्रीक्वेंसी है उसके साथ यहाँ पे होता है, तो C plus F into zero point five, तो आप लिखोगे zero point five F upon N into hundred का फॉर्मूला यहाँ पे यूज होगा, ठीक है। अब देखो थर्टी नाइन के लिए सी कितना हो जाएगा सर, थर्टी नाइन को यदि मैं देखूं तो वो ये रहा, सी हो जाएगा उसके पहले यानी ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे हो जाएगा हेयर आपका सी की वैल्यू आई ट्वेंटी वन, ठीक है, कॉमा उसके बाद आपका एफ आएगा सिक्स, ठीक है, और एन की वैल्यू है फोर्टी। तो अब यहाँ पे अगर पी आर निकालेंगे तो आप बोलोगे P R is equals to how much, तो सर वो हो जाएगा twenty one plus zero point five into six whole divide by forty into hundred. आप चाहें तो इसको ब्रैकेट में बंद भी कर सकते हैं इनकेस आपको कंफ्यूजन होता है तो। ये देखिए अभी हो जाएगा ट्वेंटी वन प्लस थ्री यानी twenty four upon forty into hundred. अब काफ़ी चीज़ें यहाँ पे कैंसिल हो जाएंगी, जैसे ट्वेंटी फोर और फोर्टी सिक्स के टेबल से कैंसिल, या सॉरी फोर के टेबल से, तो फोर सिक्स जा फोर टेन जा, यहाँ पे आप जीरो से जीरो भी कैंसिल करेंगे, सिक्स टेन आ जाएगा सिक्सटी। तो पहले वाले का आंसर आया सिक्सटी परसेंटाइल यहाँ पे आपकी रैंक है। चलिए सेकंड वाले के लिए फोर्टी टू के लिए आपका सी कितना हो जाएगा, तो सर फोर्टी टू के लिए सी की वैल्यू हो जाएगी, देखो फोर्टी टू यहाँ पे है, काम करते हैं कलर चेंज कर लेते हैं, तो यहाँ पे आप लिखोगे C is equals to forty two ये रहा, उसके पहले तो थर्टी फोर, तो C is thirty four, then you have F equals to how much sir, F is equals to two, N की वैल्यू फोर्टी आपको पहले से पता है। चलिए फॉर्मूले के हिसाब से percentile rank is equals to यहाँ पे हो जाएगा thirty four plus zero point five into two whole divide by यहाँ पे हो जाएगा फोर्टी ब्रैकेट क्लोज एंड आगे है इंटू हंड्रेड। चलिए अब यहाँ पे आपने इसको फर्दर सॉल्व किया तो थर्टी फोर प्लस वन हो जाएगा thirty five upon forty into hundred, ठीक है। अब आप कैंसिल करो फाइव के टेबल से तो फाइव सेवन जा एंड फाइव एट जा, ठीक है ना। तो फाइव सेवन ज़ा एंड फाइव एट ज़ा। चलिए फिर एट और हंड्रेड कैंसिल करोगे तो यहाँ पे देखो एट वन ज़ा एट, ठीक है, और ट्वेंटी तो एट टू ज़ा सिक्सटीन, एट फाइव ज़ा forty, twelve point five into seven करना है। How much is twelve point five into seven, ये तो ईजी है सर, सेवन फाइव थर्टी फाइव, पाँच यहाँ तीन ऊपर, बिल्कुल ठीक कहा आपने, सात सेवन टू ज़ा फोर्टीन, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, नहीं सेवन टू ज़ा फोर्टीन प्लस थ्री हो जाएगा सेवनटीन, तो सेवन यहाँ एक ऊपर, सेवन सेवन एट, तो एट्टी सेवन पॉइंट फाइव आए यहाँ पे हमारा percentile. कितना आया भैया, एटी सेवन पॉइंट फाइव। चलिए probably last question of this exercise जिसमें हमें अब निकालना है percentile score of what, sir percentile score of next is 45। चलिए 45 के पहले सी एफ हो जाएगा 36, तो आपने लिखा सी इक्वल्स टू 36, उसकी खुद की फ्रीक्वेंसी है 3, ठीक है, देन एन की वैल्यू अभी भी रहेगी 40, तो आप पी आर का फॉर्मूला यूज करोगे जो कि हम पहले ही लिख चुके हैं, 36 plus 0.5 into three whole divide by forty into hundred, ठीक है। फर्दर कैलकुलेशन करेंगे इसका तो ये देखो कितना हो जाएगा सर, 36 प्लस 1.5 हो, क्योंकि 3 इंटू ज़ीरो पॉइंट फाइव is 1.5 है ना, whole divide by forty into hundred. अब आप इसको अगर करोगे कैंसिल तो पहले काम करो सॉल्व कर लो, तो देखो जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, फिर टू फाइव ज़ा एंड this is to to ज़ा। चलो अब आप फर्दर सॉल्व करेंगे इसको तो आपको मिलेगा 36 यानी 37.5, ठीक है, 37.5 into five whole divide by two. अब ये हो जाएगा फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, पाँच यहाँ दो ऊपर, seven five thirty five, thirty six thirty seven, सात यहाँ तीन ऊपर, फाइव थ्री फिफ्टीन, सात यहाँ तीन ऊपर और फाइव थ्री फिफ्टीन, सिक्सटीन सेवनटीन एटीन, तो वन एट्टी सेवन पॉइंट फाइव जिसको डिवाइड बाय टू करेंगे हम तो टू नाइन ज़ा एटीन, ठीक है, फिर टू थ्री ज़ा सिक्स, फिफ्टीन तो टू सेवन ज़ा फोर्टीन एंड टू फाइव ज़ा टेन, तो ninety three point seven five. Clear है ये जी सर। चलिए तो आपके यहाँ पे सारे आंसर्स आ गए, तीनों के परसेंटाइल स्कोर आपको मिल गए हैं। यू कैन इजीली सी हमने हर एक को हर एक कलर से अलग अलग कलर से लिखा है ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए। इनकेस आपको स्क्रीनशॉट चाहिए देख लो एक बार भाई, गुड टू गो जी सर। चलिए स्क्रीन को अपन क्लियर करते हैं। प्रोबेबली एक्सरसाइज यहाँ पे समाप्त होती है। इजी था ये, छोटा सा सेशन था, जल्दी खत्म हो गया, लेकिन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि एक या दो नंबर में आ सकता है, तो आपको पता होना चाहिए। सेशन एंड करने से पहले कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जिसको बहुत ध्यान से सुनिएगा, आपके लिए बहुत लाभदायक हो सकती है अगले दो मिनट में दी गई जानकारी। पहली बात तो ये, आपको ये पता है कि अपना जो ये चैनल है Magnet Brains का, इस पे 10 मिलियन से ज़्यादा फॉलोअर्स सब्सक्राइबर्स हो गए हैं।
अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि नोटिफिकेशंस आपको तभी मिलते हैं जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। और अगर आप नोटिफिकेशंस पाते रहेंगे तो आपको पता रहेगा कब किस टीचर ने कौन सा सेशन पढ़ाया है और आपको कब वो कंप्लीट करना है, ये आपके माइंड में हमेशा रहेगा। Then अगर आपको हमारा कोई भी सेशन अच्छा लगता है, किसी भी टीचर द्वारा पढ़ाई हुई कोई भी बात आपको अच्छी लगती है, सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। इससे हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और हम नए बच्चों तक पहुंच पाते हैं, जिससे उनको भी अच्छा नॉलेज मिलता है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हमारे चैनल पे बहुत सारे टीचर्स, बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, बहुत सारे चैप्टर्स हैं, तो इसलिए सेशंस की संख्या भी बहुत सारी है। करीब फोर्टी थाउजेंड से ज़्यादा वीडियोस हमारे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड हैं। अब इतने सारे वीडियोस को आप ज्ञान का महासागर नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे। और इसमें बहुत सारे विद्यार्थी बहुत बार खो जाते हैं, जिसका एकमात्र रामबाण इलाज और सबसे बढ़िया इलाज है ये कि आप हमारी वेबसाइट और आपको रेगुलरली स्टार्ट करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि इन दोनों ही माध्यम पे हमने सारा कंटेंट क्लासीफाई कर दिया है, जिससे आपको ईजिली आपका काम का कंटेंट मिल जाता है। जैसे आप क्लास ट्वेल्थ के विद्यार्थी हैं तो साइंस, कॉमर्स, ह्यूमैनिटीज़ की तीनों स्ट्रीम हमने अलग अलग कर दी है। ना सिर्फ स्ट्रीम वाइज बल्कि इसके अंदर आपको सब्जेक्ट वाइज, उसके अंदर चैप्टर वाइज और चैप्टर के अंदर वीडियो वाइज क्लासिफिकेशन भी मिलता है, जिससे आप डायरेक्टली अपने काम के वीडियोस तक पहुंच जाते हैं और इजीली स्कोर कर पाते हैं, क्योंकि आपका समय बच जाता है वीडियोस को ढूंढने में। आप एक फ्लो में पढ़ते हैं और आपको अच्छे से सारी चीज़ें समझ भी आती हैं। हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा, क्योंकि जितने हमारे फन लर्न सेशन हैं एंड नॉलेज एनरिचिंग एक्टिविटीज़ हैं वो सब यहीं कराई जाती हैं। इसके अलावा अगर बोर्ड्स द्वारा कोई भी इंफॉर्मेशन रिलीज की जाती है थ्रू सर्कुलर्स, नोटिसेस या न्यूज़पेपर आर्टिकल्स, उसको वेरीफाई करके, उसका पूरा सत्यापन करके, उसको अच्छे से समझ के आपको सिंपल भाषा में समझाने का काम भी इन्हीं प्लेटफॉर्म्स के थ्रू किया जाता है। अगर आप हमारे E-Notes और ई बुक्स को प्रोक्योर करना चाहते हैं तो उसका भी सरल, सिंपल, सुंदर रास्ता है। देखो, एक तो ये कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, दूसरी ये कि हमारी वेबसाइट और ऐप पे भी आपको Grab E-Notes का टैब मिल जाएगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे आप पहुंच जाएंगे हमारे E-Notes और ई बुक्स वाले सेक्शन में, जहां पे आप बिना किसी ज़्यादा मेहनत के बड़ी ही आसानी से सारे नोट्स एंड बुक्स को प्रोक्योर कर सकते हैं। Last but not the least, हमारे सारे वर्टिकल्स, सारे कोर्सेज आपको regularly high quality education provide कराते रहेंगे। इस बात की जिम्मेदारी पूर्णतः हमारी है, आप उसकी चिंता बिल्कुल ना करें। आप बस पूरी शिद्दत लगन मेहनत से पढ़ाई करो ताकि आपकी तस्वीर भी इन बच्चों जैसे हमारे प्लेटफॉर्म पे आ सके, क्योंकि इनका रिजल्ट अच्छा है, क्योंकि इन्होंने बहुत मेहनत करी है और अच्छे अंक लाए हैं। आप प्रसन्न होंगे, आपके घर वाले और आपके अड़ोसी पड़ोसी, आपके जानने वाले भी प्रसन्न रहेंगे, हम बहुत गौरवान्वित फील करेंगे और आप ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे। अपना ध्यान रखें, अच्छे से पढ़ाई करें। अगले सेशन में हम कुछ नया पढ़ेंगे, उसको देखना मत भूलना। See you soon, bye bye, take care.